अगर मेरी ये recipe आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए सभी लोगों को बहुत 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 धन्यवाद।
यहाँ पे हमने लिया है फोर स्लाइस्ड वाइट ब्रेड। हम अभी एक ब्रेड के ऊपर लगा लेंगे पिज़्ज़ा सॉस। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप टोमेटो सॉस और सेजवान सॉस को मिक्स करके भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। उससे भी ये खाने में बहुत ही यम्मी लगेगा। फिर हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा चीज़। आप आपके पसंद के हिसाब से चीज़ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके ऊपर हम अभी देंगे थोड़ा सा कैप्सिकम, जिसको हमने ऐसे लंबा लंबा करके काट लिया है। यहाँ पे हमने दूसरा और एक ब्रेड लिया है और इसका भी एक साइड में हमने लगा लिया है पिज़्ज़ा सॉस। तो हम अभी क्या करेंगे, जिस साइड में हमने सॉस नहीं लगाए हैं उस साइड को नीचे की तरफ रख के हम ब्रेड को इसके ऊपर सेट कर लेंगे। फिर से हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा चीज़। जब आपको लगे कि पिज़्ज़ा बनाना बहुत ही टफ है तो आप बच्चों को ऐसे bread pizza भी दे सकते हैं, बहुत ही इजी और फटाफट बन जाते हैं। तो हम अभी इसके ऊपर कुछ वेजिटेबल्स सजा लेंगे, जैसे कि यहाँ पे हमने लिया है green capsicum, red bell pepper और प्याज। सभी सब्जी को मैंने ऐसे लंबा लंबा करके काट लिया है, इससे दिखने में बहुत अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इसको क्यूब कटिंग करके भी ऐसे सजा सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। इसके बाद हम इसके ऊपर छिड़क देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और मिक्स्ड हर्ब्स। आप चाहें तो इसके जगह पे ऑरिगेनो नहीं तो पिज़्ज़ा सीजनिंग कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप सिर्फ चिली फ्लेक्स से भी काम चला सकते हैं। तो देखिए ये रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसको अभी टोस्ट कर लेंगे। तवा पे हमने वन टेबलस्पून बटर को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। यहाँ पे ध्यान में रखना है कि तवा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, देन ब्रेड बहुत जल्दी जल जाएगा। तवा के ऊपर फिर हम ब्रेड को रख देंगे और इसको अभी हम कवर करके एक से डेढ़ मिनट के लिए लो फ्लेम पे टोस्ट कर लेंगे। एक से डेढ़ मिनट बाद हम ढक्कन को खोल रहे हैं। तो देखिए हम लोगों का ब्रेड क्लब पिज़्ज़ा एकदम रेडी है। तो अभी हम इसको तवा से निकाल लेंगे। तो आप इसको ब्रेकफास्ट नहीं तो स्नैक्स में फटाफट बना सकते हैं। जस्ट फाइव मिनट्स लगेगा आपको इसको बनाने में। तो आप एक बार ट्राई करें और आपका फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Recipe अच्छी लगने से लाइक और शेयर करना ना भूलें और प्लीज़ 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 मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।